आप देख रहे हैं News Beat पारस जहांजेब के साथ।
हुक्मरानों की Naqis Hukmarani, अवाम की बढ़ती परेशानी, जमहूरियत और आमरियत की कहानी, ये है वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज मारूफ दानिश्वर हसन निसार साहब से। गुज़िश्ता अहद गुजरने ही में नहीं आता, ये हादसा भी लिखो मौजों के खाने में, जो रद्द हुए थे जहां में कई सदी पहले, वो लोग हम पे मुसल्लत हैं ज़माने में। सवाल यह है कि क्या Pakistan के जायचे में, Pakistan की जंतरी में ये लिख दिया गया है कि इसको हुक्मरानी के नाम पर हमेशा ऐसे ही लोग मिलेंगे जो अपने दामन में कोई ना कोई दाग रखते हों और वो इस दाग को साफ करने के बजाय इससे नजरें चुराते हों? हो सकता है कि वो ये समझते हों कि दाग तो अच्छे होते हैं, काश कोई उनको ये बताए, ये समझाए कि हर दाग अच्छे नहीं होते। सूरत हाल ये है कि आपस में एक दूसरे से मोहतात मुत्तहिदा ऑपोजिशन की पूरी भाग दौड़ का मकसद सिर्फ ये नजर आता है कि नवाज हुकूमत को तख्त इस्लामाबाद से बेदखल कर दिया जाए, कौम को बताया जाए कि शरीफ खानदान की वजह से मुल्क, मुल्क का निज़ाम, मुल्क के इदारे खतरे में हैं। एक बार इनसे निजात हासिल कर ली जाए तो सूरज सिर्फ हमारे आसमान पर चमकेगा, हर मसला हल हो जाएगा। लेकिन वजीर आजम मियां नवाज शरीफ के जवाब देने का अंदाज भी अलग है। एक के बाद एक मोटरवे, एक के बाद एक हॉस्पिटल, एक के बाद एक बिजली घर का इफ्तिताह करते जा रहे हैं और साथ साथ फरमा रहे हैं कि अगर परवेज मुशर्रफ की आमरियत उनका रास्ता नहीं रोकती, इक्तदार का ताज उनके सर पर सजा रहता तो मुल्क तरक्की की शारा पर दौड़ा होता। सवाल यह है कि जनाबे आली, अभी साढ़े तीन साल से Pakistan के स्याह सफेद के मालिक तो आप हैं, कौन सा कारनामा अंजाम दे दिया और अब जो अट्ठारह माह बाकी हैं उनमें कौन सा कारनामा अंजाम दे दिया जाएगा? Neelum Jhelum, Nandipur, Quaid Azam solar park, Gadani power park, LNG, सात सौ अरब का सर्कुलर डेट, सऊदी अरब में फंसे बेयारो मददगार हजारों पाकिस्तानी, तिहत्तर अरब डॉलर के बैरूनी कर्जे, अरबों रुपए के मुल्की कर्जे, किक बैक्स और कमीशन के किस्से और पैनामा पेपर्स में छुपे मासूम शरीफों के कारनामे। क्या अवाम इन सब पे तालियां बजाएं, हुक्मरानों को सर पे बिठाएं? सवाल ये है कि ऐसा कब तक चलेगा और अगर ऐसा ही चलता रहा तो फिर होगा क्या? इस बारे में हम प्रोग्राम में आज बात करेंगे, लेकिन पहले लेंगे ब्रेक और ब्रेक के बाद हमारे साथ मौजूद होंगे मुमताज दानिश्वर हसन निसार साहब।
अस्सलाम वालेकुम हसन निसार साहब, बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला है।
जी वालेकुम सलाम।
हसन निसार साहब, ये जो मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोग हैं जो जिस तरह ये टॉक शोज़ में बैठ के और महफिलों में बैठकर अपनी लीडरशिप को और उनके कारनामों को डिफेंड करते हैं, सर ये काम ये किस दिल से करते होंगे? क्या इनका ज़मीर मुतमईन होता होगा? क्या इन्हें इस बात की परवाह होती होगी कि ये कर क्या रहे हैं, या आपके ख्याल में यही इनकी दुकानदारी है?
Paras, half of your statement is correct. उसकी वजह है कि ये निजी महफिलों में ये अपने हुक्मरानों को चोर कहते हैं और कहते हैं कि हमारी नौकरियां हैं, हमारी मजबूरियां हैं। That is number one.
ji
निजी महफिलों में ये डिफेंड नहीं करते, उनको चोर करार देते हैं, एक बात। दूसरा, अगर आप मुझे इजाज़त दें तो आपके इन बड़ा खूबसूरत इंट्रो था, इसमें दो तीन जो चीज़ें आपने मेंशन की, मैं उन पे अगर आप कहें तो मैं कमेंट करूं।
जी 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 प्लीज़ सर, प्लीज़ प्लीज़
अच्छा, पहला ये कि परवेज़ मुशर्रफ के दौर का ये बात करते हैं, ये झूठे हैं। आदाद व शुमार इस बात की गवाही देते हैं कि Pakistan इकोनॉमिकली तबाही के दहाने पे था when Mister Pervez Musharraf took over Pakistan.
ji
ये तो फैक्ट्स की बात है। दूसरी बात, आपने बात की है नंदीपुर की, तो नंदीपुर के बारे में ब्रेकिंग न्यूज़ समझ लें आप, वो ये है कि नंदीपुर प्रोजेक्ट अरबों रुपए की अदायगी और ऑयल खरीदारी का रिकॉर्ड ज़ाया कर दिया गया है।
जी। हम्म
मैं इसकी तफसील में नहीं जा रहा, ये अखबार की रिपोर्ट है कि अहम फाइलें वहां ज़ाया ज़ाया कर दी गई हैं जिनका तल्लुक अरबों रुपए के घपलों से है।
जी जी डेटाबेस उड़ गया उसका।
ये तो है आपका नंगीपुर या नंदीपुर, जी बिल्कुल गायब कर दिया उन्होंने सारा कुछ।
जी जी
अच्छा, अब चलते हैं कि हुक्मरानों की जो आपने सिफात बयान की हैं, तो हमें कभी ये नहीं भूलना चाहिए कि हमारे असलाफ का, जिनकी जिनके पास अल्लाह की अल्टीमेट विजडम जिनको दी गई थी, उन्होंने फरमाया था कि जैसे लोग होंगे वैसे हुक्मरान उन पे मुसल्लत कर दिए जाएंगे।
बिल्कुल।
ठीक है, ताज़ा तरीन खुशखबरी ये है, यूएन की एक रिपोर्ट है जो बताती है कि Pakistan का तालीमी निज़ाम जदीद तकाज़ों से साठ साल पीछे है।
जी। सिक्सटी इयर्स
ये थप्पड़ है मोटरवेज के और मेट्रोज के मुंह पे ये थप्पड़ है जिसकी गूंज पूरी दुनिया में सुनाई दी है, लेकिन इनको हया नहीं आएगी।
जी।
साठ साल पीछे, यानी आप दुनिया में बाइज्जत होना चाह रहे हो इन बेहुदा तकरीरों, और कौमी तरानों और मिल्ली तरानों के बलबूते पे। सो ये है इनका असली चेहरा।
ठीक। हसन निसार साहब, जो जी जी जो सवाल जी सर, पब्लिकली तो करते हैं, लेकिन लेकिन बात यह है कि ये जो पैनामा लीक्स का मामला है, आप देखिए किसी भी शख्स को, हर वो शख्स जिसको थोड़ी बहुत भी नो how है इस हवाले से, तो वो ये कह रहा है कि अगर इस पे वज़ीर आज़म की औलादों के नाम हैं तो फिर उनसे पूछो।
जी, अब आप आगे चलें। ये डिफेंड जो बात आपने की है, ये डिफेंड पब्लिकली करते हैं जी, अंदर नहीं।
तो सर ये हर फोरम पे ये डिफेंड करने वाले जो लोग हैं या जो ये नहीं मानते, इनको ये समझ नहीं आ रही है इस बात की। सर ये इनके लीडर्स होते हैं या कोई ये देवी देवता हैं कि ये कोई गलत काम ही नहीं कर सकते, ये कोई गलत बात ही नहीं कर सकते? ये
ये चंद रोज पहले मैंने अपने एक कॉलम में इस पे हैरत का इजहार किया कि मुझे यूं लगता है कि ना इनके कोई माँ बाप हैं, ना इनके कोई बीवी बच्चे हैं, ना इनके कोई दोस्त अहबाब हैं, वरना इस तरह की घटिया और फजूल हरकत और जिस तरह का ये आर्ग्यूमेंट देते हैं, उसके बाद अगर कम से कम मैं घर आऊं तो मेरी बीवी मुझे एक डर्टी लुक जरूर देगी, मेरा कोई बच्चा मुझसे सवाल जरूर करेगा कि बाबा आर you sure, क्या तुम हमारे सरों पे हाथ रख के ये कसम खा सकते हो कि ये दयानतदार हैं?
जी। हम्म। जी।
लेकिन नहीं, बेहिसी, बेशर्मी और बेहयाई, ये लफ्ज असेंबली में ख्वाजा आसिफ ने बोले थे, कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, कोई गैरत होती है।
कोई हया होती है, बिल्कुल। जी।
ये बेहतर है कि वो किसी क्लोज डोर मीटिंग में अपने साथियों से भी पूछें, अपने आकाओं से भी पूछें कि कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, कोई गैरत होती है।
हम्म।
आप सरेआम खड़े होके कह रहे हैं लोगों ने जवाब दे दिया, मैं क्या जवाब दूं? वो तुम्हें जवाब देना पड़ेगा भाई, आपको आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, अल्लाह की अदालत तो बाद में आएगी, यहीं यहीं जवाब देना पड़ेगा। इतनी नंगी धांधली, इतनी बड़ी लूट मार, ये एफआईआर दर्ज हो चुकी है इसकी।
जी।
भुट्टो की एफआईआर के दर्ज होने और उसकी फांसी में कई सालों का वक्फा था। सो एफआईआर इनके खिलाफ दर्ज हो चुकी है और जो एतजाज़ हसन ने बात की है वो बड़ी खूबसूरत है कि इनके इनकी गर्दन में ये पनामा की घंटी पड़ गई है, इसमें मैंने ये, और ये टन टन करती रहेगी, मैंने इसमें इतना इजाफा किया था कि अल्टीमेटली या गर्दन टूटेगी या घंटी टूटेगी या दोनों टूटेंगे,
जी जी। ठीक है सर, लेकिन एक बात, क्या वजह क्या लगती है आपको सर, ये क्या ख्याल है, ऐसी क्या वजह हो सकती है कि ये पार्लियामेंट में सीना तान कर कहने वाले मियां मोहम्मद नवाज शरीफ कि मुझसे एहतसाब शुरू करो, तहकीकात मुझसे शुरू करो, अभी ये कभी टीओआर्स के पर्दे के पीछे छुप रहे हैं, कभी इंक्वायरी कमीशन की बात कर रहे हैं, कभी ये दीगर डिलिंग टैक्टिस इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ये वजह क्या है?
ये सलामत नहीं रहेगा मामला। जी।
पार्लियामेंट में तो बड़े एतमाद से कहा था ना कि करो हमसे, मुझसे, मेरे खानदान से शुरू करो तहकीकात।
कहने और करने में फर्क होता है। किस बात की तहकीकात? इनका पहले दिन से ही मुकरना, वो चार सवाल नैरो डाउन करके, सवाल बहुत थे, नैरो डाउन करके उनको चार कर दिया।
जी।
इमरान ने जवाब नहीं दे रहे तो लोग पागल तो नहीं है, बेवकूफ तो नहीं है। लेकिन वो पंजाबी का एक एक्सप्रेशन है कि ਜਦੋਂ ਸਿਰੋਂ ਪੈਰੋਂ ਲਾਹਤੀ ਜਾਏ ना,
जी।
वो, वो यानी जब बिल्कुल ही इज्जत बेइज्जती से बंदा मावरा हो जाए।
हम्म।
वो सोशल मीडिया पे एक चीज बड़ी वायरल हुई कि इतनी दौलत इन्होंने अपने घरों में इकट्ठी कर ली है कि इज्जत को रखने की जगह बाकी नहीं रही। सो जब आदमी इज्जत और बेइज्जती से इस मकाम से गुजर जाए तो फिर सब कुछ ही ठीक होता है।
हम्म।
सो ये अपने तौर पे ठीक कर रहे हैं, इसके अलावा चारा ही क्या है। एक सूरत है, उसके लिए बहुत ग्रेस चाहिए, बड़ी डेप्थ चाहिए।
जी।
ये कौम से माफी मांग लें, सारा पैसा वापस ले आए और कहें कि हमसे गलती हुई थी और हम पूरी कौम से माफी मांग।
सर आप कह रहे हैं कौम से माफी मांग लें,
मेरा ख्याल है कौम इतनी जेनरस
सर वो तो समझते ही नहीं है ना कि कोई गलती हुई है।
नहीं। मैंने कहा कि एक सूरत है, नहीं नहीं जानते तो हैं, चोर को तो पता होता है अंदर से कि उसने क्या किया है।
जी। आप ये देखिए सर कि जब जरदारी साहब,
मानना या ना मानना वो स्टेज आ जाएगी, मानना पड़ेगा। जी नहीं, जरदारी साहब का केस है ना, सरे सरे पैलेस पारस, अगर आपको याद हो, सरे पैलेस सर, सरे पैलेस का जब इन पे इल्जाम लगा तो लगाने वाले यही लोग थे ना, नून लीग वाले, यही नवाज शरीफ साहब, यही ग्रुप था।
सर ये ये जानने के बावजूद इनका ये हाल है। हम्म। जी। जी जी।
अच्छा, वो ढिटाई के साथ मोहतरमा, अल्लाह उनके गुनाह माफ फरमाए, उन्हें जन्नत नसीब करे, मोहतरमा और उनके मियाँ जरदारी साहब जो हैं, ये दोनों उसको बुरी तरह कॉन्ट्रडिक्ट करते रहे, इनकार करते रहे, करते रहे, लेकिन जब फंस गए तो इनको ओन करना पड़ा था।
जी। हम्म।
वो दिन इन पे भी आने वाला है और मेरा जाती ख्याल है वो दिन दूर भी नहीं है।
ठीक है सर, जब जरदारी साहब सदारत के मनसब पर मौजूद थे और उन पर जो तनकीद करने वाले थे ना, जब तनकीद करते थे तो कहा जाता था कि सदर Pakistan को टारगेट कर रहे हैं। अब आप पनामा के ऊपर बात की जाती है तो कहा जाता है कि वजीर आजम Pakistan को टारगेट कर रहे हैं। हसन निसार साहब, ये सदर या वजीर आजम बनने के बाद क्या सर इनके सारे गुनाह वैसे माफ हो जाते हैं? ये मुकद्दस गाय बन जाते हैं कि इनके ऊपर कोई उंगली भी नहीं उठा सकता?
ये गैर मुहज़्ज़ब दुनिया में मुकद्दस गाय होती हैं, अदरवाइज ये वाकई चाकर होते हैं। ये अवाम के नौक, इनका क्लेम टू ग्लोरी क्या है? इन भूखे नंगे जाहिल अनपढ़ लोगों का वोट।
जी।
अदरवाइज इनकी तीन तीन टांगे हैं, ये पढ़े लिखे ज्यादा हैं। जुहला की फौज है ये बेसिकली, जिन्होंने मेरा ख्याल है कॉलेज और स्कूल छोड़ने के बाद इन्होंने कभी किसी किताब को हाथ नहीं लगाया होगा।
जी।
इनका the only claim to glory वो है क्या? ये इन भूखे नंगे लोगों का वोट। सो बुनियादी तौर पे हमारा प्रॉब्लम है, चूंकि ये जो बात यूएन ने की है कि 60 साल पीछे है Pakistan तालीमी निज़ाम के जदीद तकाजों के हवाले से, ये 60 साल पीछे, ये बाय डिजाइन रखा गया है।
ये एटम बॉम्ब से लेके मोटरवे तक सब कुछ बनाएंगे, लोगों को पढ़ाएंगे नहीं, ये उनको क्वालिटी एजुकेशन से महरूम रखेंगे, वरना
हम्म।
लोग इनको देवी देवताओं की बजाय अपने नौकर, अपने चाकर समझ के इनको, इनके साथ मिसट्रीट करना शुरू कर देंगे। अगर आप बावर्ची बुरा बर्दाश्त नहीं करते, ड्राइवर आपका मिसबिहेव करे, आपको, आप उसको सैक कर देते हो। अगर आपका चौकीदार चौकीदारी के टाइम पे सो रहा हो या गायब हो ड्यूटी से, you just throw him out.
Sir ठीक है, लेकिन एक और एक और बड़ी अजीब बात है हसन निसार साहब, इल
इनकी यही हैसियत है, इससे ज्यादा तो ये कुछ भी नहीं है, तो इनको उठा के बाहर फेंको। लेकिन ये आता है एजुकेशन के साथ।
जी बिल्कुल सर, एक और बड़ी अजीब बात है, देखें कि इल्जामात लगते हैं, हमारे यहाँ बड़े लोग जेल भी चले जाते हैं तो फिर वो वहां से मजीद सुरखरू होके निकलते हैं।
जी,
आपने देखा जरदारी साहब जेल गए, उसके बाद सदर बन गए, गिलानी साहब जेल गए, उसके बाद वजीर आजम बन गए, मियाँ साहब कुछ अरसे के लिए जेल गए, फिर तीसरी बार वजीर आजम बन गए, वसीम अख्तर जेल गए, मेयर बन गए। तो सर अगर क्राइटेरिया हमारे यहाँ पर यह है तो क्या वजारत उज़्मा के ताज अब फिर ये अयान अली और डॉक्टर आसिम के सर पर भी आ सकता है? क्या ख्याल है?
इस मुल्क में तो कुछ भी हो सकता है। यहाँ तो शौकत अजीज भी प्राइम मिनिस्टर रह सकता है, जो मुल्क में दाखिल नहीं हो सकता, और एक यूनियन काउंसिल, वो काउंसलर मुंतखब नहीं हो सकता मेरिट पे, लेकिन वो कितनी देर, और बड़ा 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 जोकर।
जी।
यहाँ एक ऐसे साहब भी आए थे जिनको शेरवानी पहनाई गई हलफ उठाने से पहले, तो उनको शलवार बांधनी नहीं आ रही थी, तो उनके लिए कोई गैलस वैलस का बंदोबस्त किया गया था।
जी जी। हम्म।
तो इस तरह के जोकर भी अगर हम पे मुसल्लत रह सकते हैं तो ये भी ठीक है।
ठीक है।
बात फिर वही है कि जैसे लोग होते हैं वैसे हुक्मरान उन पे मुसल्लत कर दिए जाते हैं।
अच्छा सर, जी जी ठीक। हसन निसार साहब, आप ही का जुमला है, आप अक्सर कहते हैं कि पाकिस्तानियों को फैसला करना होगा कि चंद खानदान चाहिए या Pakistan. चूंकि ये चंद खानदान और Pakistan अब ज्यादा अरसे तक साथ नहीं चल सकते, काउंटडाउन शुरू हो गया है। तो सर ये चंद खानदान और Pakistan, ये बातें तो गालिबन सत्तर साल, पिछले सत्तर साल से हो रही है ना।
जी
क्या ख्याल है कि ये पाकिस्तानी कब फैसला करेंगे कि इन्हें क्या चाहिए, क्या चाहते हैं, और ये अब तक फैसला क्यों नहीं कर सके? ये सारी सूरत हाल आप अक्सर बताते हैं अपने प्रोग्राम्स में।
देखें, इसमें एक दो मैं आपको सादा सी मिसालें देता हूं।
जी।
एक तो मुहावरा है last straw on a camel's back, आखिरी तिनका।
जी।
आप मनों के हिसाब से ऊंट की कमर पे लादते जाते हो, फिर उसके बाद एक तिनका है जो उसकी कमर तोड़ देता है, ठीक है।
जी।
इसी तरह जब कोई चीज आप तोड़ते हो तो मसलन आपने सौ बार जरब लगाई है, ये मेज आपने सौ बार जरब लगाई है और ये समी जरब पे टूटी है, तो यकीन माने कि पिछली जो निन्यानवे जरबे हैं उनको भी उतना ही क्रेडिट जाता है।
हम्म।
कहेंगे हम कि जी ये इस चोट पे टूटा है ये, लेकिन उसके पीछे निन्यानवे चोटें मौजूद होती हैं।
जी,
मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि अब ये पॉइंट ऑफ नो रिटर्न, ये ये दिन बहुत करीब होता जा रहा है खाकम बदैन कि या Pakistan या चंद खानदान।
ठीक।
अगर किसी को चाहिए ये मुल्क तो इनसे निजात चाहिए होगी, वरना ये दोनों साथ चल नहीं सकते। ये लॉजिकल नहीं है, ये गैर फितरी चीज है।
जी सर, एक जानिब आपने जो बात की, अब एक जानिब देखें ऑपोजिशन फिर इस हवाले से मियां नवाज शरीफ पर प्रेशर डाल रही है और मजीद प्रेशर बढ़ाने का सोच रही है। दूसरी जानिब हसन निसार साहब, आप देख रहे हैं कि मियां साहब तो और ज़्यादा एग्रेसिव और एक्टिव और ज़्यादा कॉन्फिडेंट नजर आ रहे हैं। वो ना सिर्फ इस वक्त ऑपोजिशन को चैलेंज कर रहे हैं बल्कि 2018 का भी ख्वाब देख रहे हैं, बल्कि अपने जुलूसों में वो 2018 के बाद के वादे भी कर रहे हैं। तो फिर हसन निसार साहब, ये ये इतने पुरएतमाद, ये एतमाद इनमें कहाँ से आ गया, क्यों है, वजह क्या है इसकी फिर?
मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि एतमाद से ज़्यादा ये एतमाद की अदाकारी है, ये डेस्परेशन है। 2018 वो हम जैसा गुनाहगार आदमी फ़ोन पे बात करके कहता है ना कि मैं आठ बजे पहुंच जाऊंगा इंशाल्लाह, और अगर कभी इंशाल्लाह कहना भूल जाए ना तो बंदा कहता है यार मैंने कैसी मनहूस बात कर दी है, how can I be so sure कि मैं जी आठ बजे आपके पास पहुंच जाऊंगा।
जी जी
ये कितने यकीन से 2018 की बात कर रहे हैं।
जी।
मुझे तो इनकी अक्लों पर रोना आता है। वो जो एक बड़ा घटिया सा मिसरा लिखा होता है रिक्शाओं के पीछे, सामान सौ बरस का है, पल की खबर नहीं।
पल की खबर नहीं। जी जी
और दूसरी बात और है कि चिराग चिराग बुझने से पहले भड़कता है और शिकार ज़िबा होने के बाद बहुत ज्यादा भड़कता है। इनकी सारी भड़क और फड़क के पीछे मुझे तो बहुत ही ट्रेजिक किस्म की सूरत हाल नजर आ रही है। वो किस शक्ल में आएगी सामने, that I cannot predict, लेकिन I am hundred percent sure.
ठीक। Sir, अगर ये मान लिया जाए, जी जी जी
और अगर ये नहीं होता, अगर ये नहीं होता तो समझ लें कि कुदरत ने इस मुल्क और इस मुल्क के अवाम को राइट ऑफ कर दिया है।
ठीक
होता नहीं है ये कि जी it's written off totally, ये फर्क है। कुदरत ने अपनी किताब में से फिर समझें कि हमारा और आपका वर्क फाड़ के फेंक दिया है।
ठीक।
तीसरी कोई सूरत कम अज कम मुझे दिखाई नहीं देती।
सर, अगर ये पैनामा लीक्स का जो मामला है हसन निसार साहब, अगर ये समझा जाए कि ये वो इशू है जिससे Pakistan की सियासत की डायरेक्शन दुरुस्त हो सकती है, बेहतर हो सकती है, तो क्या फिर हम ये भी मान लें कि इस मामले से ऑपोजिशन अभी तक इसमें कामयाबी हासिल नहीं कर पाई है, नाकाम हो रही है कामयाबी हासिल करने में, या आपको कुछ उम्मीद लग रही है इस ऑपोजिशन की तरफ से?
देखें, ऑपोजिशन का लफ्ज़ मेरा ख्याल है इस्तेमाल करके हम थोड़ी ज़्यादती कर रहे हैं। बेसिकली अगर आप गौर से देखें तो ऑपोजिशन सिर्फ एक बंदा कर रहा है, जिसका नाम है इमरान खान, जिसके बारे में सुबह दोपहर शाम प्रोपेगेंडा हो रहा है कि इसको सियासत नहीं आती।
जी आप ठीक कह रहे हैं। जी जी हम्म।
और मैं लोगों से पूछता हूं कि यार को खुदा का खौफ करो, फिर किसको आती है? फजलुर रहमान को आती है।
किसको आती है? मियां नवाज शरीफ को, आसिफ जरदारी को आती है। हम इनको पॉलिटिशियंस कहते हैं।
हम्म
इस इस क्लास, इस कैलिबर के लोगों को हम सियासतदान कहते हैं। वो फोकस्ड है, वो गलतियां कर रहा है, बिल्कुल की हैं, तो कोई शक नहीं है, मैं कोई वकालत नहीं कर रहा, लेकिन अगर टूथ एंड नेल कोई बंदा वाकई अपोज कर रहा है, वो सिर्फ एक आदमी है, बाकी सारे खुर्शीद शाह हैं।
हम्म ठीक सर, लेकिन एक सवाल मैं यहाँ पे अब करना चाह रही हूँ। हसन निसार साहब, आपने इमरान खान की बात की, ठीक बात है कि जो हुकूमत के खिलाफ कैंपेन चलाई जा रही है, ये एहतसाब के लिए जो सबसे मौसर आवाज़ है वो इमरान खान ही है।
जी
लेकिन सर, क्या आप ये समझते हैं कि इमरान खान की शख्सियत में अभी भी वो अभी भी कोई जादू बाकी है, तब्दीली के नारे में अभी भी कशिश बाकी है? और क्या वाकई आप समझते हैं कि इमरान खान इस वक्त में हुकूमत को कोशिश तो कर रहे हैं, लेकिन क्या टफ टाइम दे सकेंगे सर?
वो टफ टाइम दे रहा है, इनके असाब जवाब दे गए हैं, गाली गलोच पे ये उतर रहे हैं, मस्खरों का एक हजूम है जो इकट्ठा होके, अभी तो आपने खुद बात की है कि उन चीज़ों का दिफा कर रहा है जिन जिन चीज़ों का दिफा करना मुमकिन ही नहीं है।
हम्म जी
सो ये क्या है? और एक ताज़ा मिसाल मैं आपको देता हूं, मैं हैरान हूं कि आप उसको कैसे नज़रअंदाज कर सकते हो। अभी रिसेंटली जो दो इलेक्शंस हुए हैं
जी जी जी
उनमें कहाँ खड़ा दिखाई देता है आपको पीटीआई या इमरान खान? आपको कहाँ नजर आए हैं वो? एक बच्ची मेरा ख्याल बूरे वाला, वो आयशा समथिंग, वो कोई आशिक नज़ीर जट साहब, उन उनकी जो बेटी है ऑक्सफोर्ड की पढ़ी हुई बच्ची है, इन्होंने जितनी नंगी धांधली करके इस मुल्क के मुंह पे कालक मली है, सोशल मीडिया पे जो दिखाया जा रहा है, जो फुटेज, इसके बावजूद वो मार्जिन देखें आपने, अंदाजा लगाएं कि आठ साल से पंजाब को ये चिपके हुए हैं, साढ़े तीन तीन साल हो गए इनको आ, आ, मरकज में बैठे, और मार्जिन देखें आप, ये हजार हजार वोटों से जीत रहे हैं।
जी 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 आयशा, जी जी। जी। हम्म
ये है असल हकीकत, ये है स्टैंडिंग इमरान खान।
सर, लेकिन फिर भी हसन निसार साहब, लेकिन फिर भी देखें, नून लीग कह रही है कि 2013 के बाद जितने भी इलेक्शंस हुए हैं, आप देखें 90 परसेंट में वो कहते हैं कि हम जीते हैं और बड़े ये फखरी अंदाज में ये बात करते हैं। तो फिर हसन निसार साहब, हमारे यहाँ उम्मीद का, पॉपुलैरिटी का सर मेयार क्या है? अब जो मैंडेट है, क्या उसके फैसले बैलेट बॉक्स में होंगे या सड़कों पे होंगे?
मेरा ख्याल है अल्टीमेटली फैसला सड़कों पे या कहीं और होगा। ये बैलेट वैलेट तो है बकवास, मैंने तो कभी इसको तस्लीम किया ही नहीं। मैं इस जमहूरियत को, इसके बारे में मैंने ऐसी ऐसी जबान इस्तेमाल की है, ऐसी ऐसी मिसालें मैंने दी हैं कि ये वो चुड़ैल है जो खूबसूरत औरत के रूप में आती है और जो बंदा उसकी तरफ अट्रैक्ट होता है ये उसका खून पी लेती है।
जी।
मैं कहता हूं ये जहर की बोतल है जिसके ऊपर आब जमजम का लेबल लगा हुआ है। मैं कहता हूं तुम एक करोड़ इलेक्शन करा लो। ये मिसाल मैंने अमेरिका में एक लेक्चर, वो वायरल हुआ था उस जमाने में बहुत ज्यादा, अब भी लोग उसका बहुत ज्यादा हवाला देते हैं कि देखो ये जो निजाम है, ये जो इंतखाबी निजाम या जो ढोंग है डेमोक्रेसी का, it's like a machine, करने की मशीन है। तुम हर बार खंजीर का गोश्त डालते हो, हर बार खंजीर का कीमा निकलेगा। तुम ये प्रैक्टिस एक अरब बार भी करोगे तो यही नतीजा होगा।
जी।
सो इस तरह के इंतखाबी निज़ाम में, इस तरह के इलेक्शंस में, इस तरह के एनवायरनमेंट में अवाम के हकीकी नुमाइंदे आ गए, वही होगा जो आयशा जट के साथ या जो भी उस बच्ची का नाम है बुरे वाला का, या दूसरी जगह भी यही तमाशा हुआ, वही होगा।
जी सर,
लेकिन कब तक? देखें, बात सुने, एक बात जान लेते हैं, समझ लेते हैं उसको अच्छी तरह। ना ये सद्दाम हुसैन है इनमें से कोई, ना इनमें से कोई रजा शाह पहलवी है
जी,
ना इनमें से कोई मुअम्मर कज़ाफी है। उन सब के अंजाम आपके सामने है ना तो इनके अंजाम का इंतजार करें।
जी,
भुट्टो के बारे में ये रौनक थी, बेगम भुट्टो अल्लाह उन्हें गरीक रहमत करे, उन उन्होंने एक बार कहा था Bhuttos are born to rule. Bhutto Bhutto पैदा ही हुकूमत हुकूमत करने के लिए होते हैं। ये बेगम भुट्टो को कोट कर रहा हूं मैं आज कोई भुट्टो मौजूद नहीं है।
जी।
आज गढ़ी खुदा बख्श भरा हुआ है भुट्टों से। दोनों बेटे गए, खुद भुट्टो साहब फांसी चढ़े, बेटी गई। अब अगर कोई भुट्टो है तो वो भुट्टो नहीं जरदारी है, और वो कैमरा ट्रिक है। आप बिलावल भुट्टो जरदारी करके तो उसे भुट्टो नहीं बना सकते। भुट्टो जिनके बारे में उस खानदान की मोहतरम खातून का ख्याल था कि they are born to rule, नहीं, they were born to be buried in Garhi Garhi Khuda Bakhsh.
ठीक।
वो यहां तो सफवी नहीं रहे, यहां मुगल्स नहीं रहे, यहां ऑटोमन वाले उस्मान, ऑटोमन एम्पायर की वो नहीं रही, बनु अब्बास नहीं रहे, बनु उमैया नहीं रहे। और ये तो बेचते ही कुछ नहीं, ये तो कुछ भी नहीं है।
सर बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, एक जी।
तो कुछ भी नहीं है ये तो ऐसे है जैसे जैसे झूठ को झूठ को पांव लगे हों। मैंने पिछले दिनों लिखा है कि अगर झूठ इमारत होती ये ताजमहल होते।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
अगर झूठ साइंस होती ये आइंस्टाइन और न्यूटन होते। इनका तो आगा पीछा ही कोई नहीं है। तो देखते जाएं इन मुअम्मर कज़ाफियों का, इन रजा शाह पहलवियों का अंजाम, वो भी बड़ा
सर हम देखते जाएंगे, अवाम देखेगी। लेकिन अभी एक चीज आप देखिए कि 29 August को इस्लामी जमहूरिया Pakistan के वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने एक चाइनीज सफ़ीर की मौजूदगी में ये कहते हैं कि China is protector of our identity. दो बातें हैं हसन निसार साहब कि सर क्या हमारा दिलो दिमाग, हमारा जहन ये तस्लीम करता है कि चाइना Pakistan के तशख़्ख़ुस का ज़ामिन है? और सर दूसरी बात ये ज़रा समझाइए तो सही कि ये मियां नवाज शरीफ साहब ने ये जो जुमला कहा है इसका मकसद क्या है? अगर चाइना हमारे तशख़्ख़ुस का मुहाफ़िज़ है तो ये इतनी बड़ी फौज क्या कर रही है हमारी?
एक बात और थी उसमें कि चीन दुनिया में Pakistan के तशख़्ख़ुस और इज्जत का मुहाफ़िज़ ये था पूरा
जी जी जी।
तो मैंने उस पर पूछा था कि फिर तुम क्या कर रहे हो, फिर तुम क्या बेचते हो?
कौमों के, कबीलों के अफराद के पास ले दे के तशख़्ख़ुस, शनाख्त और इज्जत ही तो होती है। उसका मुहाफिज भी अब तुमने को नया ढूंढ लिया है। पहले गदागर थे अमरीकनों के, अब कोशिश करके तुमने को नई असामी ढूंढी है, बहुत भारी पड़ेगी।
हम्म।
ये मैं मुख्तलिफ तरीकों से ये बात मैं मुसलसल कह रहा हूं, देखते जाएं अनदर टेन टू फिफ्टीन ईयर्स होता क्या है। सुपर पावर जो हजारों मील दूर बैठी थी, ये तो नेक्स्ट डोर है और अभी बने नहीं, इनको बनने दें। अभी तो ये पाइपलाइन में है। It's a super power in the making and it's going to take quite some time to become a super power.
hmm. ठीक।
देखते जाएं, इससे इनके माइंडसेट का पता लगता है। इन्होंने अपनी इज्जत और अपनी शनाख्त भी ठेके पे दे दी, लेकिन ये कौन लोग हैं? यानी वो बात जो आर्मी चीफ ने की, एक शट अप कॉल, नाम लेके, मौदूदी या रॉ वगैरह पिछले दिनों में आर्मी चीफ का था ना एक स्टेटमेंट, मैं उस दिन भी बहुत तड़पा था कि जो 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 बात, जो बयान वजीर आजम की तरफ से आना चाहिए था वो आर्मी चीफ को देना पड़ा।
जी। जी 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 सर बिल्कुल था, वो आर्मी चीफ को उन्होंने दिया।
हालांकि अनप्रेसिडेंटेड है, इस तरह होता नहीं है, देना पड़ा उनको, चूंकि जिसको देना चाहिए था वो सर अपनी टांगों में देके बैठा था।
हम्म। सर मुझे ब्रेक लेनी है, लेकिन एक कमेंट इस पे कर दें।
जी प्लीज आप ब्रेक लें।
आपने ये कहा कि होता आता कुछ नहीं है, होगा कुछ नहीं, तो सर क्या ख्याल है फिर क्या करें? अपने सिस्टम में से ये एहतसाब का लफ्ज निकाल दें, ना ही ये लफ्ज होगा ना ही इस पे सियासत होगी, बस फिर इख्तिदार में आओ, खाओ पियो और भाग जाओ। सर कहा जाता है अभी तक तो ऐसे ही हो रहा है ना इस मुल्क में।
पंजाबी का एक एक्सप्रेशन है, अत खुदा दा वैर। ये रजा शाह पहलवी वगैरह की जितनी मैंने मैं आपको मिसालें दी हैं, वो भी लगता था ये नागुजीर हैं, जब तक ये मुल्क है ये रहेंगे, इनको मौत भी नहीं आएगी, फिर कितनी भयानक मौत।
जी जी
मैं सोच के कांप जाता हूं, हालांकि मैं इनमें से किसी का ना हमदर्द हूं ना एडमायरर हूं, और जब ये Pakistan के बिराद बिरादर कहलाते थे मुझे तब भी इनसे नफरत थी।
जी।
सद्दाम को तो मैंने देखा मिला, मिला भी हुआ हूं, तो मैं तब भी इनसे मुतनफ़र था, लेकिन इनके अंजाम पे रंज मुझे भी हुआ।
जी। ठीक।
The way he was hanged, और जिस तरह जिंदगी की भीख मांग रहा था मुअम्मर कज़ाफी, उस वक्त भी उसके पास जो रिवॉल्वर था वो गोल्ड का था। ये मरीज लोग हैं, इनके पेट सिर्फ कब्र की मट्टी भरेगी। ये, ये Pakistan के वसाइल काफी नहीं है इनके लिए।
सर मैं ब्रेक लेती हूँ ज़रा, ये जहनी हालत की जो आपने बात की ना, मरीज़ हैं, ज़रा इस पे ब्रेक के बाद मजीद बात करेंगे चूंकि इसके हवाले से बहुत सारे लोगों पर बात हो सकती है। लेते हैं ब्रेक, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट।
अच्छा हसन निसार साहब, थोड़ी सी सेहत के ऊपर भी बात कर लें, क्योंकि मियाँ साहब जो है ना, उनको अचानक ये हॉस्पिटल्स के हा, जो हालात हैं ये याद आ गए हैं, इनका ख्याल आ गया है और अब मुल्क भर में वो 400 नए हॉस्पिटल्स बना रहे हैं, ये हेल्थ कार्ड इशू कर रहे हैं। तो क्या क्या ख्याल है, देर आए दुरुस्त आए समझ के हमें इसको अप्रिशिएट करना चाहिए या 2018 के इलेक्शन की तैयारी समझ लें इसको?
कत्तन नहीं, कत्तन नहीं, कत्तन नहीं। ये जुगाड़िए हैं, ये बाजीगर हैं, ये मदारी हैं, ये नजरबंदी का खेल है। अभी कोर्ट ने भी कहा है कि जो पहले हॉस्पिटल बर्बाद है उनका तो कुछ कर लो।
जी।
किसी हॉस्पिटल में कोई जो महंगा टेस्ट है हो नहीं सकता, मशीनें खराब हैं, सत्तर फीसद बेड शीट्स नहीं है लाहौर का। PIC, Punjab institute of cardiology, वहां आप हार्ट पेशेंट्स को आप आठ आठ महीने की साल साल की तो डेट्स दे रहे हो।
हम्म।
लोग बुढ़े बैठे होते हैं कुर्सियों के ऊपर, उन्होंने अपना वो पकड़ा होता है, वो स्टैंड सा जो ड्रिप जिसमें लगी होती है, एक हाथ में पकड़ा हुआ उधर ड्रिप लगी हुई है।
ड्रिप के, बिल्कुल
कोई शर्म हया करो, तुम नए बनाने अग्गा दौड़ पिछा चौड़, इसी तरह नहीं, इसी तरह नहीं, स्कूलों का भी यही हाल है, उनके बारे में आदाद शुमार आते रहते हैं और वो इतनी भयानक सूरत हाल है, तुम दानिश में घुस गए हो और जो पहले मौजूद है उसका तो कोई हाल हुलिया बेहतर कर लो।
सर, ये नहीं करेंगे, 400 नए बनाएंगे। ठीक।
इसीलिए मैंने लफ्ज इस्तेमाल किया है जुगाड़िए,
हम्म।
मदारी, बाजीगर, ये नजरबंदी का खेल खेलने वाले। ये ये सारी रिबन कटिंग जो हो रही है, ये लेने नंदीपुर, नंदीपुर कितना रौला था, अभी आपको बताया है ना, कितने अरब रुपए का घपला है, उसकी उसका रिकॉर्ड ही गायब कर दिया इन्होंने।
जी जी। सर सर ये बताइए, आप जो बात कर रहे हैं, ये हुक्मरानों के जहन में ये बात क्यों है कि ये जो ये orange train, metro bus, motorways, Danish school वगैरह वगैरह जैसे जो प्रोजेक्ट्स हैं, इनको बनाकर इनका इक्तदार कायम रहेगा, इनके जहन में ये बात क्यों है, चाहे मुल्क के जो कर्जे हैं वो वो तारीख की बुलंद तरीन सतह पे पहुंच जाए?
चंद साल बाद लोगों को समझ आएगी, ये उन बच्चों का बयाना पकड़ चुके हैं जो पैदा नहीं हुए। गरीब किसान मजबूरी के आलम में अपनी फसल मच्योर होने से पहले बेच देता है।
जी।
ये वो लोग हैं जिन्होंने फसलें उगने से पहले बेच दी हैं। और कभी गौर करें, मैं कल भी इस किसी चैनल पे ये बात मैंने की कि इस एक सवाल पे गौर करें, डॉलर का एक सर्टन बिहेवियर है।
जी।
ये इसहाक डार साहब जब भी तशरीफ लाते हैं, डॉलर एबनॉर्मल तरीके से बिहेव करना शुरू कर देता है। वो जिस तरह फ्लक्चुएट करता है, इनके अलावा नहीं कभी उस तरह बिहेव करता। वो डॉलर का जो डांस शुरू होता है ना, ब्रेक डांस, वो इनके होते ही क्यों होता है?
जी।
ये ऐसे हजारों सवाल हैं। ये तो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट ने, मेरा ख्याल सुप्रीम कोर्ट के किसी फाजिल जज ने ये बात की थी कि ओ भाई नए हॉस्पिटल्स बनाने चले हो, जो ये मजबा खाने हैं, स्लॉटर हाउसेज हैं, मेयो हॉस्पिटल से लेके इनके पीआईसी तक इनके जो हालात हैं, कभी वो तो जाके देख लें आप।
हाँ। जी।
नए हॉस्पिटल बनाने चले नए, एक तो बड़े प्रोजेक्ट्स, बड़े खांचे, बड़े प्रोजेक्ट्स, नए बड़े खांचे और बड़े ड्रामे,
नहीं, वो नए बनाएंगे सर।
जी।
लेकिन वो कितनी देर तक, मैं मैं ये सोचता हूँ, गैर फितरी बात है ना। वो किसी ने कहा था, कोई अमेरिकन प्रेसिडेंट था, मोस्ट प्रॉब्ली अब्राहम लिंकन, मुझे अब नाम नहीं याद आ रहा, कि आप बेशुमार लोगों को बेशुमार वक्त के लिए बेवकूफ़ बना सकते हैं, लेकिन आप सब लोगों को सब वक्त के लिए हमेशा हमेशा के लिए बेवकूफ़ नहीं बना सकते। तो और जलील होके और ठोकरें खा के और जिल्लत कमा के आज नहीं तो कल लोगों को समझ आ जाएगी।
टाइम थोड़ा सा कम है, मैं एक दो बातें आपसे और करना चाह रही हूँ और अब जरा एमक्यूएम के हवाले से बात करना चाह रही हूँ, क्योंकि हसन निसार साहब अभी भी लोगों को शक शुबा है ये माइनस अल्ताफ़ के हवाले से, कोई कह रहा है ये स्ट्रैटेजी है, कोई कह रहा है प्लानिंग है, कोई कह रहा है अल्ताफ़ हुसैन को बचाने की कोशिश है।
जी।
सर क्या आप ये बात मानने के लिए तैयार हैं कि इतनी आसानी से अल्ताफ़ हुसैन को एमक्यूएम से अलहदा किया जा सकता है?
अगर ये स्ट्रेटेजी है, अगर ये प्लानिंग है, अगर ये ब्लफ है, अव्वल तो मैं फारूक सत्तार और उनके साथियों का मैं हुस्न ज़न रखता हूं उनके बारे में कि इनफ is enough. जैसे मैं अवाम के बारे में ये बात की है कि ऊंट की कमर पे आखिरी तिनका, तो हद होती है ना, वो सैचुरेशन पॉइंट आ गया या अल्ताफ साहब खुद ले आए। अव्वल तो मैं उनको शक शुबे से नहीं देखता।
जी।
दूसरी बात कि अगर ये स्ट्रेटेजी है, प्लानिंग है, ब्लफ है, तो ये हो जाएगा और ये रिवर्स नहीं हो सकता। I don't believe it.
Sir अच्छा, वो रिवर्स नहीं हो सकता।
Minus one minus two मुझे नहीं पता, लेकिन अब अल्ताफ हुसैन साहब और MQM Pakistan, no, it's not possible.
जी ji Sir, लेकिन मसला ये है ना, जी जी
उसकी वजह है किसी चीज के बारे में मुझे मुझे आप स्कैंडलाइज कर रहे हैं और लोग कर रहे हैं और लोग बातें कर रहे हैं, तो कोई अभाम, कोई शक शुबे की गुंजाइश होती है। अगर मैं आपके लगाए हुए इल्जाम की खुद तस्दीक कर दूं पब्लिकली, उसका क्या करोगे? तो ये हो चुका है, ये अब नहीं होना। There is a limit.
Farooq Sattar साहब सामने, उनकी अहलियत पर, उनकी सलाहियत पर भी तो सवाल उठ रहे हैं।
जी
हसन निसार साहब, वैसे सर उनको ये क्यों हक हासिल नहीं होना चाहिए कि भाई वो क़यादत कर सकते हैं, वो सरबराही कर सकते हैं, क्या उनमें कोई कमी है?
मैं तो नहीं समझता। फारूक सत्तार साहब बहुत पढ़े लिखे, बहुत मुतवाज़न, आर्टिकुलेट, बहुत डिसेंट, मेरा उनके साथ आ, अच्छा ताल्लुक, यानी खासी हमारी मुलाकातें हैं। मैंने हमेशा एक इंतहाई फोकस्ड, मेहनती, नाप तोल के बात करने वाला आदमी। वो एक शहर में रहे, एक इन्फ्लुएंस में रहे। देखें ना, मुस्तफ़ा कमाल हैं, अगेन अ वंडरफुल पर्सन, कोई शक नहीं मुझे इसमें।
जी जी हम्म
उन्होंने भी for X number of years बर्दाश्त किया ना सारा कुछ, उसके बाद उनका सब्र उस वक्त जवाब दे गया।
जी।
ये अपना अपना देखें ना, आप मुझसे ज्यादा कुव्वत बर्दाश्त रखती हैं, तो एक नॉनसेंस को मैं मैं पहले मेरी हिम्मत जवाब दे गई, आप में कुव्वत बर्दाश्त ज्यादा थी, आपने ज्यादा देर निकाल ली एक सिचुएशन में।
जी जी
ये तो बंदों का जिस तरह एपेटाइट मुख्तलिफ होता है, इस, इसी तरह डिफरेंट लेवल्स है ना।
ठीक, जी।
वो मुस्तफ़ा कमाल पहले छोड़ गए, लेकिन उन्होंने भी कई साल तक ही लिव्ड विद this,
हम्म
नॉनसेंस या व्हाटएवर, वो ठीक है ना।
बिल्कुल ये बिल्कुल बर्दाश्त किया या गुजर गुजारा वक्त यहाँ।
तो इसी तरह इनमें ज्यादा बर्दाश्त होगी।
हम्म
मुस्तफ़ा कमाल तबन चूंकि ज्यादा नौजवान हैं, वो थोड़े एग्रेसिव हैं, वो जल्दी छोड़ गए।
ठीक। अच्छा सर टाइम सॉरी बिल्कुल ख़त्म हो रहा है। ठीक सर, बस, बस एक वन लाइनर इसके ऊपर दे दें कि जो कराची की इस वक्त सियासी सूरत हाल है, तो फिर क्या इन हालात में आप एम क्यू एम को ही आगे मजबूत देख रहे हैं या कराची की सियासी डायनामिक्स में कोई तब्दीली हो सकती है, आ सकती है?
फारूक सत्तार जरा और जी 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 प्लीज। डायनामिक्स में तब्दीली उस सूरत में आएगी अगर उसके जो स्टेक होल्डर्स हैं कराची के अंदर, जो जो भी स्टेक होल्डर है, अगर उनके रवैयों में जैसी तब्दीली आएगी वैसे ही डायनामिक्स में तब्दीली। अगर पीटीआई का रवैया बेहतर होगा, हैंडलिंग बेहतर होगी, स्ट्रेटजी बेहतर होगी, फोकस्ड होंगे, इंतशार नहीं होगा अंदर, मुत्तहिद होंगे, मेहनत करेंगे, नतीजा बहुत बेहतर होगा।
जी ठीक,
फिर पता नहीं एमक्यूएम की सूरत क्या बनती है। अभी एक तरफ मुस्तफ़ा कमाल हैं, उधर फारूक सत्तार हैं, एक उधर अल्ताफ साहब का अपना कोई लंदन वाला धड़ा चल रहा है, मुझे नहीं पता।
हम्म
जब तक ये सारा कुछ सेटल नहीं हो जाता, आई पर्सनली थिंक प्रेडिक्ट करना मुनासिब नहीं है।
ठीक। बहुत शुक्रिया हसन निसार साहब, प्रोग्राम में आपने सर हमें ज्वाइन किया। क्या एहतसाब का शोर करने वाली सियासी जमातें खुद को एहतसाब के अमल से गुजारने के लिए तैयार हैं? सोचिएगा। अपना अपने मुल्क का ख्याल रखिए। पारस जहांज़ेब को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।